अब बिहार के सरकारी शिक्षकों को स्कूटी चलाने आना चाहिए। अगर उन्हें स्कूटी चलाने नहीं आएगी तो फिर अब ये सब कुछ शिक्षा विभाग उन्हें सिखाएगा। आपको बता दें कि KK Pathak ने अब आदेश जारी किया है, जहां कहा गया है कि महिला शिक्षिकाओं को अब स्कूटी सीखना होगा। स्कूटी सीखने की उन्हें ट्रेनिंग स्कूल में दी जाएगी। कैसे होगा ये सब कुछ, क्या कुछ कहा है KK Pathak ने, आपको हम सब कुछ बताएंगे। अब नमस्कार, आप Janta Junction देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। केशव कुमार पाठक उर्फ KK Pathak, इनके आने के बाद शिक्षा व्यवस्था में काफी ज्यादा बदलाव देखने को मिला है। इसके साथ साथ जो शिक्षक हैं, जो शिक्षिकाएं हैं, उनके व्यवहार में भी बदलाव देखने को मिला है। लेकिन अब जो KK Pathak ने ऑफर दिया है वो सुनकर सभी खुश हो गए हैं। लगातार KK Pathak से शिक्षकगण परेशान थे। KK Pathak जिस तरीके से नए नए फरमान देते आए हैं उस वजह से शिक्षकों को दिक्कत होती थी, लेकिन इस बार KK Pathak ने जो आदेश जारी किया है उसके बाद खासकर जो महिलाएं हैं वो काफी ज्यादा खुश हो चुकी हैं। आपको बता दें कि नए शिक्षक बहाली हो चुकी है, नए शिक्षकों की ट्रेनिंग जारी है। कई शिक्षक ट्रेनिंग करके अपनी काम पर लग चुके हैं, बच्चों को पढ़ा रहे हैं। और इसी बीच अब KK Pathak ने आदेश जारी कर बताया है कि अब शिक्षिकाओं को स्कूटी सीखना होगा और इसकी जो जिम्मेदारी है वो शिक्षा विभाग उठाएगा। मतलब कि शिक्षा विभाग के द्वारा स्पेशल ट्रेनिंग देकर महिलाओं को स्कूटी चलाना सिखाया जाएगा। बिहार शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak आए दिन बड़े बड़े फैसले लेते रहते हैं ताकि शिक्षा के क्षेत्र में काफी ज्यादा सुधार हो सके। यही कारण है कि KK Pathak आए दिन सरकारी स्कूलों का जायजा लेते हुए दिखाई देते हैं, निरीक्षण करते हैं। उस दौरान जो भी स्कूलों में कमी नजर आती है उस उसे पूरा करने की कोशिश की जाती है। वहां जो शिक्षक होते हैं उन्हें डांटा जाता है, फटकार लगाया जाता है, जो बच्चे होते हैं उन्हें भी समझाने की कोशिश की जाती है। लेकिन अब जब निरीक्षण के दौरान KK Pathak ने महिलाओं से बात की, वहां जो शिक्षिकाएं थीं उनसे बात की, तो उन्हें मालूम चला कि जो शिक्षिकाएं हैं उन्हें आने जाने में दिक्कत हो रही है। हालांकि KK Pathak ने पहले भी कहा है कि आपको स्कूल के पंद्रह किलोमीटर के भीतर ही रहना होगा, लेकिन जो अभी दूर से आते हैं या फिर जिन्हें आने में स्कूल दिक्कत होती है, लेट होता है, ऐसे शिक्षिकाओं के लिए अब एक खास व्यवस्था KK Pathak करवा रहे हैं। KK Pathak ने आदेश जारी किया है और कह दिया है कि अब सभी महिला शिक्षिका जो हैं उन्हें स्कूटी चलाने आना चाहिए और इसकी जो जिम्मेदारी है वो शिक्षा विभाग उठा रहा है। शिक्षिकाओं की मांग पर शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak ने आदेश जारी किया है। KK Pathak ने अपने फरमान में साफ बताया है कि अलग अलग डाइट, सीटी, पीटीईसी में निरीक्षण के दौरान ये बात स्पष्ट हुई है कि वहां की जो महिलाएं हैं उनको अब स्कूटी सीखने की जरूरत है। और यही कारण है कि जो नए शिक्षिकाएं आई हैं, नई शिक्षिकाएं आई हैं, उन्हें अब ट्रेनिंग के तहत स्कूटी चलाना सिखाया जाएगा। निरीक्षण के दौरान कई शिक्षकों ने ये इच्छा जाहिर की कि हमें दो पहिया वाहन या फिर स्कूटी की जो जानकारी है वो चाहिए, जो प्रशिक्षण है वो चाहिए और अगर ऐसा होता है तो उनकी आत्मनिर्भरता बढ़ जाएगी। समय से वो स्कूल पहुंचने लगेंगी, स्कूल पहुंचने में आसानी होगी और यही कारण है कि शिक्षिकाओं की मांग पर KK Pathak ने ट्रेनिंग दे रहे शिक्षकों से कहा है कि अब से यानी कि आज से जो ट्रेनिंग का नया बैच शुरू होने जा रहा है उसमें दो पहिया वाहन की ट्रेनिंग भी शिक्षिकाओं को दी जाए, इसकी जल्द से जल्द व्यवस्था की जाए। बाकी जो महिला शिक्षिकाएं हैं उन्हें भी ये ट्रेनिंग दी जाएगी, अलग से इसकी व्यवस्था की जाएगी। शिक्षिकाओं को ये ट्रेनिंग आधे घंटे की दी जाएगी। हर रोज आधे घंटे की ट्रेनिंग में वो स्कूटी कैसे चलाना है ये सीखेंगी। प्रशिक्षण पीटी कक्षा के बाद और ट्रेनिंग क्लास शुरू होने के बीच में होनी है। आपको बता दें कि जो खबर है उसके मुताबिक इस ट्रेनिंग को सुबह साढ़े छः बजे से लेकर साढ़े आठ बजे के बीच में शिक्षकों के संख्या को देखते हुए तय की जाएगी कि उन्हें कितने देर और कब और किस दिन ये ट्रेनिंग दी जाए। बताते चले कि बीपीएससी से बड़ी संख्या में महिला शिक्षिका जो हैं वो इस बार भर्ती हुई हैं। इन सभी को ग्रामीण क्षेत्रों के स्कूलों में ड्यूटी पर लगा दिया गया है। उन्हें स्कूल में आने जाने में दिक्कत हो रही है और यही कारण है कि KK Pathak ने शिक्षिकाओं की परेशानी को समझा है और अब ये आदेश जारी कर दिया है कि उन्हें शिक्षा विभाग के द्वारा उनके ट्रेनिंग के दौरान ही आधे घंटे की वैसी ट्रेनिंग दी जाएगी जहां पर वो स्कूटी चलाना सीखेंगी। बाकी आपको बता दें कि उसके पहले KK Pathak ने यह भी कह दिया है कि जो शिक्षक हैं या जो शिक्षिकाएं हैं उन्हें स्कूल के पास ही रहना है। साथ साथ शिक्षकों को घर भी दिया जा रहा है। राज्य में पहली बार पाँच लाख शिक्षकों को शिक्षा विभाग के द्वारा रहने के लिए घर की व्यवस्था करवाई जा रही है। बाकी ये जो स्कूटी वाला ऑफर है ये जानकर शिक्षक काफ़ी ज़्यादा खुश हुए हैं और KK Pathak की खूब तारीफ कर रहे हैं। आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी खबरों के लिए बने रहिए Janta Junction के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।